पाइप में से पानी निकलेगा, वो मैं आपको दिखाऊँगा कि एक पानी के कुएँ में से ऑयल निकल रहा है, यानी कि तेल निकल रहा है। अपने आप में ये देखकर सुनकर आपको अजीब ज़रूर लग रहा है। अभी ये पानी निकलने वाला है, वेलपेट जो ट्यूबवेल है उसको शुरू कर दिया है और अब इसमें जो है किसान के इस ट्यूबवेल में से पानी का ट्यूबवेल है और अभी ऑयल निकलेगा। दोस्तों नमस्कार। दोस्तों किसान अपने खेत में पानी का ट्यूबवेल करवाता है और अगर उस ट्यूबवेल में तेल निकल जाए तो उस किसान के तो बल्ले बल्ले हो जाती है, वो किसान तो माला माल हो जाता है। आज कुछ इस प्रकार का ही वीडियो दिखाने आप लोगों को जा रहा हूँ कि एक पानी के ट्यूबवेल में तेल निकल रहा है, यानी क्रूड ऑयल निकल रहा है। हालाँकि क्रूड ऑयल अगर पानी की तरह निकलता तो ये किसान तो राजी हो जाता, किसी को कहता भी नहीं, अपने आप ही रिफाइनरी लगा देता। लेकिन ये किसान अभी इस किसान के हाल बेहाल है, क्योंकि इसके कुएँ से जो तेल निकल रहा है वो दरअसल अपशिष्ट पदार्थ है, यानी कि पूरा का पूरा जो पानी है वो ऑयल मिक्स होता है, चिकना पानी आ जाता है, जिससे किसान अपने खेत में खेती भी नहीं कर पाता है। खेती तो करता है लेकिन उससे चिकना पानी आ जाता है, अपशिष्ट पदार्थ आ जाता है, जिससे सारी की सारी फ़सलें खराब हो जाती है। क्या पूरा मामला है, क्या पूरा मसला है, वो मैं आपको समझाऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि एक बार इस वीडियो को शेयर कर दें। दरअसल राजस्थान के बाड़मेर ज़िले में एक कंपनी जो तेल खनन का काम करती है, यानी कि यहाँ की बाड़मेर की धरती में यहाँ पर क्रूड ऑयल निकलता है, जिसे पेट्रोल, डीजल, गैस, ये तमाम प्रकार के जो हैं वो आ, अंदर से निकलते हैं। तो वो कंपनी यहाँ पर कई यहाँ पर उनके वेल पेड है, यानी कि तेल के कुएँ हैं। उन कुआँ से क्रूड ऑयल निकालने के बाद जो पीछे कचरा बचता है, अपशिष्ट द्रव बचता है, उस अपशिष्ट द्रव को ये क्या करते हैं, जिन वेलपेड है उनमें बंद हो जाता है क्रूड निकलना, उसके अंदर जाकर के डंप कर देते हैं, उसके अंदर वो डाल देते हैं। यानी कि एक मशीन से, वैक्यूम मशीन से उसमें डंप करके डालते हैं और फिर वो ज़मीन के अंदर अपशिष्ट जाता है, तो आसपास के किसानों के खेतों में जो ट्यूबवेल किए होते हैं उसमें वो पानी मिक्स हो जाता है। और बेचारे जब किसान अपने खेत में खेती करते हैं तो उनके खेतों में वो अपशिष्ट पदार्थ यानी कि डंप किया हुआ जो पानी है वो आ जाता है। तो अभी हम एक ऐसे ट्यूबवेल पर हैं बाड़मेर ज़िले के एमपीटी के वेलपेड संख्या 18 खानजी का तला। अभी ये किसान जो भाई साहब हैं ये अपना जो है मशीन चालू करेंगे, वेल जो ट्यूबवेल है वो चालू करेंगे और उससे कैसा पानी निकलता है वो मैं आपको दिखाऊँगा। ये बाल्टी आप देख लीजिए एकदम पूरी तरीके से साफ है और अंदर भी कुछ नहीं है, ये भी मैं दिखा रहा हूँ। ये आप देखिए पूरी तरीके से साफ है और इस पाइप के अंदर भी कुछ नहीं डाला हुआ है। अब ये जैसे ही अपनी मोटर स्टार्ट करेंगे तो आप देखिएगा कि कैसा यहाँ पानी आता है इस ट्यूबवेल के अंदर।
तो अभी इस पाइप में से पानी निकलेगा, वो मैं आपको दिखाऊँगा कि एक पानी के कुएँ में से ऑयल निकल रहा है, यानी कि तेल निकल रहा है। अपने आप में ये देखकर सुनकर आपको अजीब ज़रूर लग रहा है। अभी ये पानी निकलने वाला है, वेलपेट जो ट्यूबवेल है उसको शुरू कर दिया है और अब इसमें जो है किसान के इस ट्यूबवेल में से पानी का ट्यूबवेल है और अभी ऑयल निकलेगा। और आप देखिए, ये देखिए, ये किस प्रकार का पानी है। बाल्टी एक तरफ़ ले लो आप, अब बाल्टी एक तरफ़ ले लो। ये जो है ये पानी की तरह नहीं है, एकदम चिकना पानी मेरे हाथ आप देखिए, जैसे अपन सर में तेल लगाते हैं, ऑयल लगाते हैं, ठीक उसी प्रकार का पानी है। तो ये अपने आप में क्या हाल होते होंगे इन किसानों के, आप जरा सोचिए कि ये कैसे अपने खेत में खेती करते होंगे, कैसे इनके खेत में जो फ़सलें होती होगी। अब ये भाई साहब हैं खेत वाले, मैं इनसे ही बात करूँगा। भाई साहब क्या नाम है आपका?
मेरा नाम तग्गाराम है।
तगाराम जी, कौन सा गाँव है आपका?
मेरा गांव खानजी का तालाब।
तो आप तो न्याल हो गए, आपके पानी के कुएँ में से तेल निकल रहा है।
सर ऐसे हैं यहाँ पर ये पानी तेल क्या है ये तो पानी खराब है पीने के लायक नहीं है। खेती वेती ये सब करते हैं तो जल के नष्ट हो जाती है।
हम्म।
और ये वेदांता कंपनी है ना जो तेल वाली ये तेल वाली कंपनी ये जो वो ऐसा कोई पदार्थ डालती है जमीन के अंदर ट्यूबवेलों में उसके ही ट्यूबवेलों में तो क्या है उसमें वो पानी इस इसमें मिक्स हो जाता है।
हाँ। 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 हाँ।
फिर हम खेती करने के लायक रहते नहीं है नहीं पीने के लायक रहता है पानी।
हाँ।
हम पानी पीने के लिए कम से कम सात आठ किलोमीटर से टैंकर यहाँ डलवाते हैं।
हाँ।
ऐसा मामला है ये हाल हो गया है।
ये हाल हो गया है। तो ये कब से पानी आ रहा है ऐसा?
ये पानी सर साल भर हो गए हैं। थोड़ा थोड़ा बहुत का बहुत बहुत बोला था लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं है।
अच्छा, तो आपने कहा नहीं कंपनी वालों को, अधिकारियों को, नेताओं को? क्या कहते हैं?
क्या कहते हैं वो एक दो आदमी से तो वो मानते ही नहीं हम कम से कम पचास छो आदमी दो चार बार कह के आए थे तो भी नहीं मानते हैं।
हम्म, तो भी नहीं मानते हैं। अच्छा आप बताओ, आपका क्या नाम भैया?
मेरा नाम वीर माराम है, गांव खांजी का तला है।
हाँ।
और ये जो केमिकल है जो पूरे पानी के कुओं में आने लग गया है।
हाँ, ये होता क्या है, कैसे डालते ये?
ये कोई वैक्यूम है, उससे जो वेल पैड का क्रूड होता है वो क्रूड से लाके वेल पैड अठारह में डालते हैं।
हाँ।
क्रूड के द्वारा वेल पैड में डाल दिया जाता है, वेल से वेल में डाल दिया जाता है।
हाँ।
उसके बाद ये ट्यूबवेल पे ट्यूबवेल में जैसे पानी आता है तो ऊपर परत लग जाती है, जैसे कि पेट्रोल की परत, पानी के ऊपर पेट्रोल डालते हैं उसी तरह हालात हो जाते हैं।
हाँ। हाँ।
इससे खेती खेती भी नष्ट हो जाती है।
तो कैसे आप पानी वीना पीना वीना खेती वगैरह कैसे होती है?
पीना सर या तो नहर वाला पानी आता है वो पीते हैं, नहीं तो दूर से लाके पीना पड़ता है।
आप देखिए कि ये किसानों के हाल हैं और खेतों में जो पानी है, आप इसको पानी, हालाँकि आपके हाथ लगाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि पानी कैसा है। जैसे अपन किसी पानी के अंदर कोई ऑयल या तेल डालते फिर पानी कैसा हो जाता है, चिकना। आप देखिए मेरे हाथ में मैंने लगाया तो पूरा का पूरा हाथ है वो भी चिकना सा हो गया। तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में इसको लापरवाही कह सकते हैं। और मैं खास बात बता, इसमें एक और बात बताना चाहूंगा कि वेल पैड में जब क्रूड का खनन होता है, क्रूड ऑयल निकलता है, उसके बाद से जो अपशिष्ट द्रव रहता है, उसको डंपिंग करने के लिए कंपनियों की ओर से एक चिन्हित जगह होती है। और अगर बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर में ऐसी जगह होगी। यहाँ के लोगों का ऐसा कहना है कि वहाँ पर जब डंप करने के लिए गाड़ियाँ लेकर भर के जाते हैं तो उनका किराया बचाने के लिए, अपने छोटे से लालच के लिए यहाँ के हज़ारों किसानों को जो है वो उन्होंने बर्बाद कर दिया है। किसान खेती भी नहीं कर पा रहे हैं, नहीं पानी का, पीने का पानी। अब आप सोचिए ऐसा पानी कोई कैसे पिएगा? ये और गंदा पानी हो, मिट्टी हो, उसको तो लोग साफ़ करके छान करके पी लें, लेकिन इसके अंदर तो ऑयल है, कैसे पानी पिए? और किसानों के घर में जो है वो आरओ भी नहीं होता है तो वो कैसे करें? तो मैं चाहूँगा कि एक बार इस वीडियो को शेयर करें, कंपनी के अधिकारी हैं, उन तक भी पहुंचाएँ और सरकार तक भी पहुंचाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।